हलो दोस्तों प्रतिमा जियेस एकड़ीप आप सभी का स्वागत है दोस्तों पजिया और पारिसेति की पिछर्चा हम कर रहे थे उसी को आप कांटीनियू करते हैं आप लाइक करें शेयर करें और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो सब्स पारिसेति की पिरामीड पोसड अस्तरों को जब आरेखिये यही डाइग्रामेट्रिक के रूप में दर्साए जाता है तो उसे पारिसेति की पिरामीड कहते हैं खाद उत्पादकों द्वारा पिरामीड का अधार निर्मित होता है तथा सीर्स मांसा हारी द्वारा पिरामीड के सीर्स का निर्माड होता है इस प्रकार खाद स्रिंखला में कर्मिक पोसर अस्तरों में प्रजातियों के संख्या बायोमास वा उर्जा की सुलवता वा प्राप्टता में इस तरह से हरास होता है कि उनका आकार पिरामीड हो जाता है पारिस्तिकी प्रामीड के प्रकार यह तीन प्रकार के होते हैं संख्या प्रामीड बायोमास प्रामीड और उर्जा प्रामीड तो पारिस्तिकी प्रामीड तीन प्रकार के होते हैं संख्या प्रामिर, बयोमास प्रामिर और और उर्जा प्रामिर, यह प्राथमिक उत्पादकों और विभिन अस्तरों में उपभोगताओं की संख्याओं के बीच का संबन दिखाया जाता है, इसमें प्राथमिक उत्पादकों और विभिन अस्तरों के उपभोगताओं की संख संख्यायों के बीच का संबन दिखाय जाता है और संख्या पिरामीड सीधा वह उल्टा दोनों प्रकारका हो सकता है। इस्पिरामीड में बढ़ते पोशण अस्तरओं के साथ जीव की संख्या में अत्यधिक कमी होती है। इस प्रकार का प्रामीड आधार तल पर चोड़ा वा सीर्ष पर अत्यधिक नुकीला होने लगता है और घास सबसे निचले आधार तल पर बिस्त्रित होती है तथा वहां इनकी संख्या बहुतायत में पाई जाती है अगला पोशड अस्तर प्रात्मी को भोगता का होता है उधारन के लिए टिड़्डा और टिड़्डे की संख्या घास के तुलना में कम होगी इसका कारण इसका कारण अगला पोशड अस्तर प्रात्मी की मानसाहारी जीओं का होता है जैसे चुहा तो इसका अगला पोशड अस्तर दुत्यक मानसाहारी का होगा जैसे बाज तो प्रतेक अस्तर पर जीओं की संख्या में गिरावाट आती है वहीं सीधा संख्या पिरामीड होगा एक पेंड होगा पेंड पर बहुत सारी चिडिया होंगी और उसके बाद में फिर अन जो प्रकार के जीव हैं वो देखे जाएंगे इसलिए जो संख्या के आधा पर पिरामीड बनता है वो सीधा भी बनता है और उल्टा भी बनता है जैसे पेंड पेंड पर बहुत चड़िया और चड़िया के उपर आवल जादा बहुत कीड़े मुकोड़े बहुत जादा होंगे तो इसलिए धीरे धीरे वो उपर चौड़ा होता चलाएगा नीचे सिकड़ा रहेगा तो इसलिए उल्टा भी होगा और सिधा भी बनेगा बायोमास पिरामीड संख्या पिरामीड की कमियों को दूर करने के लिए बायोमास पिरामीड का परियोग किया जाता है इस पिरामीड में प्रतेक जिव के जय उभार का इस्तेमाल किया जाता है ना कि उनकी संख्या गिनी जाती है इसमें किसी विशेश समय पर प्रतेक पोशड अस्तर पर सभी जिवों के सुस्क भार का अध्यन किया जाता है यहाँ परिस्थित की तंत्र में सभी पोशड अस्तरों में भंडारित समस्त जिवों के सकल भार को प्रदर्शित करता है यहाँ परिस्थित की तंत्र में सभी पोशड अस्तरों में भंडारित समस्त जिवों के सकल भार को प्रदर्शित करता है इसमें दो प्रकार के बायोमास प्रामिड होते हैं सीधा बायोमास प्रामिड और उल्टा बायोमास प्रामिड तो सीधा जो होगा वो नीचे एगर 1000 किलोग्राम है फिर 100 होगा फिर 10 होगा फिर 1 किलोग्राम होगा यानि नीचे से उपर घड़ता जाएगा और उल्टा जो है नीचे से उपर बढ़ता जाएगा तो सीधा बायोमास पिरामीड अस्थल पर पाये जाने वाले अधिकतर पारितंत्रों के लिए बायोमास के पिरामीड के आधारतल प्राथमिक उत्पादों से बनता है तथा सीधा बायोमास पिरामीड है अस्थल पर पाये जाने वाले अधिकतर परितंत्रों के लिए बायोमास के पिरामीड के आधार पर प्राथमिक उत्पादों से बनता है तथा सीस पर लभू पोशरस्तर होता है स्वपोशी जीवों उत्पादकों तथा जयोभार अधित्तम होता है अगले पोशरस्तर में प्रात्यमिक उपभोगताओं का जयोभार उत्पादकों से कम होता है अगले पोसर रस्तर में दुद्यक उपभोगताओं का बायोमास प्राथमिक उपभोगताओं से कम होता है तो सीर से पोसर रस्तर पर बहुत कम बायोमास होता है क्रमसा वही प्रक्रिया है जैसे नीचे से उपर जाने पर धिरे धिरे कम हो जाता है उल्टा बायोमास पिरामीड जलिये पारिसेतिकी तंत्र से इस तरह का बायोमास पिरामीड उल्टा पाया जाता है यानि जलिये पारिसेतिकी तंत्र में बायोमास पिरामीड उल्टा पाया जाता है जलिये परितंत्र के उत्पादक सूच्म पादक पलोवक को जो तीब्र गती से बिर्दी करते हैं को प्रामीड के आधार तल पर निम्नतम बायोमास का प्रतनिधित्व करते हैं तथा बड़ी होयल मशलियां इसके उचतम भार का प्रतिनिद्यूत करेंगी इस प्रकाजिया पिरामीड उल्टा द्रिश्च होगा उर्जा पिरामीड किसी पारितंत्र के बिभिन पोसर अस्तरों की कार्यात्मक भूमिका के तुलना करने के लिए उर्जा पिरामीड ही सबसे उतक्रिष्ट प्रदर्शन होता है क्योंकि इसमें बेष्टियों की संख्या आकार और सहती यानि बायोमास की विभिन नताओं पर जरूरत से ज़्यादा महत देकर उसे बिक्रिक नहीं किया जाता है उर्जा पिरामीड उसमा गत्की के नियमों का पालन करता है इसमें एक पोशड अस्तर से दूसरे पोशड अस्तर पर इस्थानांत्रित होने वाली उर्जा को ही दिखाया जाता है अधा उर्जा पिरामीड सदेव सिधा होता है प्रदूसर वा पोशड अस्तर किसी भी पारिशिति की तंत्र में प्रदूसर विशेश कर गयर निमनी करण ये प्रदूसर कई पोशड अस्तरों से होकर गुजरते हैं गैर निमनी करण प्रदूसर से तात्वर उन पदार्थों से हैं जिनका जिव प्राणियों द्वारा उपापचैन नहीं क्या सकता है उदारन के लिए क्लोरिनेटेड हाइड्रो कार्बन पोशक अस्तरों में प्रदूसर की गत सीलता की दो प्रक्रियाएं हैं जेव संचैन और जेव आवर्धन जेव संचैन क्या होता है जेव संचैन यह दर्साता है कि किसी प्रकार का प्रदूसर खाद स्रंखला के भीतर प्रवेश करते हैं जेव संचैन खाद स्रंखला में परियावरण से जीवों में प्रदूसकों के बढ़ते संकेदरन को दर्साता है जेव संचेन यास दरसाता है कि किसी प्रकार का परदूसन खाद शिंखला के भीतर प्रविश करते हैं जेव संचेन खाद शिंखला में परियावरर से जीवों में परदूसकों के बढ़ते संकेदर को दरसाता है और जेव आवर्धन के आसे प्रदूसन का एक ऐसा पोशक अस्तर से दूसरे पोशक अस्तर में सांद्रन बढ़ने से है जेव आवर्धन होने के लिए प्रदूसकों में चार्थ तका होना आवस्यक है दीर के इस्थायुत, गत सीलता, वसा में बिले सीलता और जैविक सक्रेता यह जेव आवर्धन के चार्थ तक्त्त है अब देखे जैविक अनयुनिक्रिया के अंतरगर दिखा जाए तो अनयुनिक्रिया के प्रकार प्रथम प्रजाति दुत्य प्रजाति और अनुनिक्रिया के प्रभाव सह जीविता जो है ये प्रथम प्रजाति के लिए भी सकारात्मक होती है और दुत्य प्रजाति के लिए मतलब जो दो प्रजातियां होती है वो दोनों दूसरे को लाप पहुंचाती है इनका प्रभाव क्या होता है? दोनों प्रजातियां लाभानवित होती हैं उदाहरण के लिए प्रागड में प्रागड को भोजन मिलता है और पौधिर से प्राग निसेचन के लिए अन्रफोलों में स्थानांत्रित कर दिया आता है तो यह हो गया सह जीविता सहे जीवता दोनों को लाव देता है सहे भोजिता सहे भोजिता प्रथम को तो लाव होगा दूसरे को ना लाव होगा ना हानी होगा वो उदासीन रहेगा तो एक प्रजाती को लाव होता है और दूसरी प्रजाती आप्रभावित होती है जैसे गाय का गोवर, भ्रिग को भोजन और आस्रे प्रदान करता है भिग मतब जो छोटे मूटे कीरे होते भोरे टाइप के गोवर के अंदर वो अपना आस्रे देखते हैं प्रदान करता है और भ्रगों का गाय पर कोई प्रभाव नहीं पढ़ता है तो यहाँ लाब कुसको हो रहा है यहाँ लाब भ्रग को हो रहा है लेकिन गाय के गोवर के वाज़े से गाय को उसमर कोई फरक नहीं पड़ता अस्परधा नामी है कि एक दूसरे को नुकसान पहुचाना इस्परधा जहा कमपटेशन होगा वहाँ लाव कहा होगा दोनों प्रजाति प्रभावित होती है यदि दो प्रजातियें एक ही भोजन खाती है और दोनों के लिए परियाप्त भोजन नहीं है तो दोनों को कम से कम भोजन तक पहुंच प्राप्त हो क्योंकि यदि वह अकेले होते तो भोजन परियाप मात्रा में उपलब्ध होता तो ये दोनों भोजन की कमी से पीडित होते हैं उदाहरन आवाज भोजन आवाज की समस्या जिसे चुहे की कमी का प्रभाव बिल्ली वा साप दोनों पर पड़ेगा परभ्रमड परभ्रमड एक को फायदा होगा और दूसरे को नुकसान होगा यानि यहाँ पर क्या होगा कि एक दूसरे को खा लेगा जिसे सेर और हिरन तो एक परजाती के लोग एक परजाती को लाब होता है अर्था सिकारी वा दूसरी परजात सिकार को हानी होता है जैसे मचली परजीवी को मारती है और खाती है सेर द्वारा हिरन का सिकार कियाता है तो यह क्या है परभच्छन है दूसरे का भच्छन कर लेना तो यहां पर एक परजादी को तो लाब होता है दूसरे को हान ही होता है परजीविता परजीवता में क्या है कि यहां भी एक कुलाब है दूसरे को हन ही है एक प्रकार एक परजाती को लाब मिलता है दूसरे को हन ही होती जैसे रत चूसने से टिक को लाब होता है मतलब खटमल को लाब होता है अमरबिल का दूसरे पोधे पर उगना यह परजीवता है असे भोजिता एक को नुक्सान होगा दूसरे को कोई फरक नहीं पड़ेगा तो एक प्रजाती को नुक्सान में रहती है जबकि दूसरी प्रजाती आप्रभावित रहती है जैसे एक बड़ा पेड एक छोटे पेड पर छाया बनता है तो छोटे पोधे की बिर्धी को रोग देता है लेकिन छोटे पोधों को बड़े पेड़ पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है तो यह हो गया असहे भोजिता, असहे जैस्तिती में होना की कह सकते हैं तटस्तता यहनी उदासिंता एक दूसरे को प्रभावित नहीं करते हैं या इसपष्ट नहीं की प्रकृती में या कैसे होता है परंतो दो जीव एक स्थान पर एक ही संसाधन पर इस प्रकार इस्तेमाल करते हैं कि उनका एक दूसरे पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है जेव भूरासाइनिक चक्र यह बहुत महत्तपूर पॉइंट है उप्रोक्त जो मैंने भी बताया वही महत्तपूर है इसमें सारे महत्तपूर टॉपिक को ही ले करके हम आते हैं आप लोग लाइक करें सेर कर दें और अपने दोस्तों को बताएं टार्गेट हमारा 2024 को एकजाम को ले करके है जो लोग I.S. दे रहे हैं उनके लिए भी बहुत महत्तपूर हैं PCS दे रहे हैं उनके लिए भी महत्तपूर हैं यहां पर मैंने यह नोट्स ऐसे डिजाइन किये हैं और अपने हाथ से मैंने लिखा है जिससे कि कोई भी ऐसा important point न छुड़ जाये जो कि इसमें कई किताबों का और कई अलग नोटसों का समन्नों दिया गया है आप लोग इसका लाफ लिजे और अपने दोस्तों को सेर किजे जैव भूरासानिक चक्र पोशक तत्तों तथा महत्तपूर लगुवा दिर्ग तत्तों के जैविक से अजैविक या अजैविक से जैविक घटकों में गती के फल सरूप पारिस्थिति की तंत्र में पोशक तत्तों का प्रवाव निर्धारित होता है इसे ही जैव भूरासानि चक्र कहते हैं कि खणीज पोसक्त्रत्यों में चक्री करण में जय वह भौतिक वाता और ज बिभेनी राशायनी अभिक्रिया रूपआंट्राण के माध्यम से समाण रूप से समलित होते हैं इसलिए इस प्रकार को जय भुूर असानि पूसक तत्तु समाप्त नहीं होते बलकि बार-बार पुनचक्रित होते हैं और वह अनंत कालत संचालित होते हैं उधारण के लिए जब हम सांस लेते हैं तो हम कई मिलियन प्रमाड़ूं को अपने अंदर कर लेते हैं जो कि हमारे पूरवजों या अन जियों द्वारण ली गई सास हो सकती है तो की गत्त्तिलता को पोसर्चक्र कहा जाता है पोसर्चक्र के प्रकार है पोसर्चक्र एक अउधारणा है जो की बताती है कि कैसे पोसर्चत्त भोतिक परियावरण से जैविक एकायों में इस्थानांत्रित तथा उसके बाद कैसे भोतिक परियावरण में पुना चक्रित होते हैं पोसक तत्त का प्रवाब भोतिक परियावरण से पौधों में जन्तों में तथा फिर से परियावरण में हो जाता है तथा यह परक्रिया पारिशिति की तंत्र की आनिवारे परक्रिया है अनिवारे प्रक्रिया है पोसक चक्र का अधियन विसिष्ट पोसकों के संदर में किया जाता है परिया वरण में प्रतेक पोसक के चक्र का एक विसिष प्रतिरूफ होता है पोसर्चक्रों में कार्बन पोसर्चक्र, नाइट्रोजन पोसर्चक्र, सरप्रमुक है और यह दोनों चक्र मिलता कि पोसर्चक्र के संदर्व में अत्यधिक महत्तपूर है प्रतिस्थापन अवधि की आधार पर एक पोसर्चक्र पूर्ड या अपूर्ड प्रकार के होते हैं अधिकतर गैसिये चक्रों की समानता पूर्चक्र माना जाता है इसके बिपरीत अवसादी चक्र अपेच्छा कृत अपूर्ड माना जाता है क्योंकि चक्र की क्रिया विधी के दवरान कुछ पोसर्चत्त्यों का छह हो जाता है तथा पोशक तत्त आउसादों में निच्छेपित हो जाते हैं और इस प्रकार पोशक तत्त पुना चक्रण के रिए ततकालिक रूप से उपलब्द नहीं हो पाते भंडार के स्वरूब के आधार पर पोशक चक्र दो प्रकार के होते हैं एक गैसिय चक्र दूसरा आउसादी चक्र यानि गैसिय चक्र जो है पोड़ चक कहलाता है आउसादी चक्र अपोड़ चक कहलाता है जैसके मैंने उपर बताया भी गैसिय चक्र इसमें भंडारन वायो मंडल या जल मंडल में होता है और अवसादी चक्र का भंडारण प्रिथिवी के क्रश्ट पर होता है गैसीय चक्र में जल चक्र जल चक्र प्रिथिवी वायुमंडल प्रणाली में जल का सतय संचरण होजो की सौर उर्जा से संचालित होता है हमारे ग्रह पर जल प्रमुक रूप से जलासेयों में, महासागरों में, जील, नदी, ग्लैसियर, बरफीले चेत्र, भूमिगत के रूप में संचरईत होता है जल एक जलासे से दूसरे जलासे में वास्पी करण, वास्प संगनन, वर्षा, निच्छेपड तथा भूमिगत जल संचरण के रूप में संचारित होता रहता है इस प्रकारिया पूर्चक्र होता है वास्पी करण होगा, फिर संगनन होगा, फिर वर्षा होगा, फिर निच्छेपड होगा, फिर भूमिगत में जाएगा, फिर वास्पी करण होगा, तो एक पूर्चक्र ये बना देता है